What's up guys, आज हम देखने वाले हैं, आयोध्या में जूटके सहारे हराया गया BJP को, देखे क्या निकला सच, तो पूरी वीडियो देखेंगे, सुशान सिना सर बतागे, बहुत सारी चीज़े, और टाइमसनाओ नौ भारत चैनल से, उर्जी वीडियो का लिंक है, डिस्किप्शन में, 1, 2, 3, go. पर लोगों के घर उजार दिये गए, और सही मुआफ़ा नहीं दिया गया, जिसको लेकर कई वीडियो भी वीडियो भी वाइरल किये गए, इन वीडियो के जरीए ये साबित करने की कोशिश की गई, कि आयोध्या में विकास के नाम पर लोगों की दुकाने और घर उजार वाइरल वीडियो में लोगों को रोते बिलगते दिखाया गया, अर्फ पाशना में अयोध्या में बीजेपी की हार के बाद वाइरल किये गए, ऐसे वीडियो की सच्चा ही बताओं, लेकिन सबसे पहले अयोध्या में लोगों को मिले मुआफ़े का सच जान दी, के मुताबिक अयोध्या में रामपत, भक्तीपत, रामजन में भूमीपत, पंच कोसी और 14 कोसी परिक्रमा मारके सौंदेरी करण और चोड़ा करने का काम हुआ, इसकी वज़़से कई दुकाने और मकान प्रभावित हुए, जो लोग प्रभावित हुए उन्होंने 1253 करोड रुपए का मुआफजा उनको बाटा जा चुका है, विकास के इंकामों की बज़़से अयोध्या में 4616 दुकानदार प्रभावित हुए, इनमें से 4215 दुकानदारों की दुकाने आशिक तोर प्रभावित हुए, जबकि 401 दुकानों को पूरी तरह से अटाया गया, जिनम से 349 दुकानदारों को दुकाने अलोट की जा चुकी है, इसके रावा कुछ समय के लिए वैपार प्रभावित होने के बदले इन दुकानदारों को 10 लाक रुपए तक का मुआफ़जा अलग से दिया गया है, इतना ही नहीं, 1845 लोगों के मकानों पर असर पड़ा, जिसके बदले उन्हें 300 करोड से जादा का मुआफजा बाटा जा चुका है, इनमें से 89 परिवारों को दूसरी जगा पर मकान अलोट किये जा चुका है, इसी तरह एरपोर्ट के निर्मान की वज़े से प्रभावित हुए लोगों का नियमों के मताबिक पनरवास किया गया और उन इसलिए हमारे टीम मुआफजे की सच्चाई जानने के लिए Ground Zero पर पहुंचे, आयुद्या के उन लोगों को सुनिये, जिनकी दुकाने या धर विकास के लिए हो रहे है, काम की वज़न से प्रभावित हुई, फिर आपको उजाडने के नाम पर वारारों का सच्वी दिखा लेकिन पहले अलुद्या के लोगों को सुनिये, जातों मुआजे का सवाल है, अगर किसी को मिला भी है मुआजे, उसके बाद उनने किता कमाया उससे, चार महिने में उनने दस गुना कमा भी लिया है, मुआजे एरपोर्ट मेलाज सबको मुआजे मिला है, अगर मनल नहीं बनता, सर्क नहीं तोड़ती, तो आप कितना पैसा कमा रहे थे, अगर आप बैपारी है, तो इसका आंकलन आप कर लीजिए, ये गला कारोप है, ये पच्छी की चाल है, हम देश की जनता से ये कहना चाहते है, आप आईए, आपका स्वागत है, और दुनिया के बैकामे में आप मताईए, ये इसका ही बात नहीं है, वो आउजाज जो जिस तरह मिलना चाहिए, सबको मिला, सबको मिला है, बस गरबड़ी है, अगर तरक्की करनी है, और अगर विकास होना है, तो टूट पूट तो संभव है, उसमें हम रोक नहीं सकते हैं, लेकिन जैसे गेता जी ल करने के लिए अध्या आना पड़ेगा, और यहां पर जो परिवर्तन जो अभूत पूर काम हुआ है, उसके लिए अध्या बासी बाश्वा के सदय और रिणी रहेंगे, इन्हों ना अंतरास्ट्य पतल पर अध्या कुला के खड़ा कर दिया है, जिसका पेपर खार, जिसका भी जितना डिंट हुआ, उसके एकॉर्डिंग उसको उसका मौवज़त दिया गया है, खीक है, नारास्टी मेरा भी आप यहां से देख सकते हैं, यहां की फूटी खड़ी है, यहां से लेकर यहां तक मेरा भी गया हुआ है, लेकिन उसके बाद भी ठीक है, वोट देने के वक्त थोड़ा सा दुख लगता है, जब मकान तूटा तो तकलीफ होती है, लेकिन उसके बदले में जो चीज़ मिली है, उसके लिए वोट हमने भाज़पा को ही दिया, तो आपने सुना, आयुद्या के लोग कह रहे हैं कि बीजेपी की हार की वज़ा मुआबजा तो कता ह हाँ, विकास होगा जहां भी होगा, भाई अगर सदक बन रही है, जिसको धरोगा दुकाने होंगे तो तूट के ही बनेंगी, हवा में तो नहीं बनेंगी, जिसka तूटेगा उसको दुख होगा, लेकिन जिसको तूटा उसको आपने पुरस्थापित किया या नहीं, मुआ यहां भी मुआफ़ा रही है कि जिसको जहां दुकान मिली वहां भी वो दस गुना कमा रहा है हाला कि इसके पाफजूत विरोधियों ने घर तोड़े जाने और मुआफ़ा नहीं मिलने को बीजेपी की हार की वज़ा थारी के लिए कई वीडियो वाईरल कि एसे ही वीडियो की सच्चाई भी देख लीजे तस्वीर में नतीजे आने के बाद वायरल किया गया जिसमें इस महीला जब मकान तोड़ा गया तो सरकार ने नया मकान भी दिया मुआफजा भी दिया आप खुद सुनिये मैला के वाइरल वीडियो में क्या है और उस पर उस तरीके से फैले गई तो आप लोगों का रोजी रोटी इन पहाने के लिए ये जवाब दीजे आप लोगों का रोजी रोटी का है जो आपने वीडियो में तोटने वाला रहा जब सूचना मिली कि ऐसा होगा तो हम परिसान हर आदमी हो जाता है हमारे हस्पेंट बिस्थापित करके दूसरी जिगा पर जमीन भी दिया है मकान बनाए है और मुअबजा भी दिया है अब जो आगे चल रहा है सो ठीक है और जो अधिकारियों के द्वारा से जोगी उन्होंने पैसे लगागे वो वीडियो फैलाई है आपको समय से मिला था है सुना आपने देखा आपने करसे नेरेटिव सेट किया जाता है कि बाई सब को उठा के फेक दिये किसी को मुअबजा नहीं मिला दीदा नहीं मिला कि ले खाहिए है नहीं वोश्य वहां फिए नन्हीं मिला कि अविरा जो प्रयों है शोजिप वो भी आप में मिला जाता है वहां बाहर लोग उनको कैसे ती जोट पहुंचानी थी वहां बढ़ाग कि देखिए इस देश में क्या चलता है? ये भी देखिए कि आयोद्या में 22 जन्वरी कोई राम देला की प्राण प्रतिष्ठा के बाद आयोद्या के विकास ने किस तरह रफ्तार पकड़ी? राम मंदर का उधगाटन होने के बाद से हर रोज करीब डेर से दोलाक शट डालू आयोद्या पहुच रहे हर महीने राम मंदर में करोडों रुपए का चड़ावा चड़ रहा है अलग-अलग रिपोर्ट्स के मताविक राम मंदर के उधगाटन के सिर्फ दो महिने के अंदर आयोद्या की एकॉनमी 400% तक बढ़ गए राम मंदर के आसपास की प्रॉपटी के दान 10 गुना तक बढ़ चुके है यह आकड़े उन लोगों को जरूर देखने चाहिए जो घर दुकान तोड़े जाने और मुआफ़जे के फेक मेरेटिब को आयोद्या में बीजेपी की हारकी की बज़ा बताने की कोशिश कर रहे है लेकिन सच क्या है वो जानिए हारकी बज़ा कुस्तो रही होगी वो बीजेपी तलाच है लेकिन पबलीग परिशान हो गई मुआफजा नहीं मिला राम की नगरी में ये सच नहीं और वो सच हमने आपको बताया एक तरफ आयुद्या के विकास में रोडा अटकाने के लिए विपक्ष मुआफजे को लेकर फेक नेरिटिव सेट करने में जुटा है दूसरी तरफ आयुद्या में भविराम मंदिर बनने के बाद जिस आयुद्या में पूरी दुनिया की नजर आकर रुकी उससे आतंकी संगठन भी बॉकला आयुद्या आतंकी संगठनों के रडार पर आ चुकी है कई आतंकी संगठन तो आयुद्या में हमले की दरबब की दे चुके है इसलिए मोधी सरकार ने आप आयुद्या को एक अभेद्य किला बनाने का फैसला किया जिसके लिए आउद्या में आतंगवाद विरोधी अवियानों में महारत रखने वाली NSG यानि National Security Guard का हब बनाया जाएगा और NSG के Black Cat Commando आउद्या में बनने वाले NSG हब में तैनात होंगे चन्नाई, हैदरबाद, मूंबई, कॉलकता और एंदबाद के बाद NSG का छठा रीजिनल हब हो गई सूत्रों के मताबिक आउद्या में तैनात होने वाली NSG यूनिट के जवान Specialized Weapon और Anti-Drone तक्नीक से लैस होगी अभी आयोद्या में राममंदर की सुरक्षा UP STF, UP ATS और UP SSF मिलकर संभाल रहा है UP पुलिस ने PSTO और पुलिस के जवानों को मिलकर SSF गठन किया है यानि साथ है कि भले ही BJP आयोद्या में चुनाब हार गई यानि नरेंद्र मोदी के जो मैं कहता हूं कि रिजल्ट अपने हिसाब का नहीं आया तो छोड़ दो त्याग दो नितल को कहीं हो वो काम उनको नहीं करते है वो किसी एक स्टेट को नहीं वो पूरे दिर्श को लेके चार्वान उनको पता है कि आप गए वोट मांगे development के नाम पर एक पार्टी ने मांगे जूट फैला फैला के एक पार्टी कर देदेंगे खार निया अगर यह यह बना दिया लोकतंत्र खत्रे में है वो तो कह रहा है वो सम्विधान बदल सकते हैं आप लोगों से छीन लिया जाए गा और रावल कांदी कह रहा है मोदी ने साफ साफ बोला है कि वो आते ही सबसे पहले सम्विधान को बदलेगा हम आते ही खटा खटा आठ चार दे देंगे तुम प्रैक्टिकलिटी वाइस कोई उठके कोई नेता बनने के शौक में मुझे वोट दे दो वरना दूसरा मेल उसने उसकी मैने रिलीक रिकॉर्डिंग मेर पास उसने काई कि बंते ही रहपट बजातों चलूंगा रोड़ के सब कर देना से आप समझे रो किस तरीके की राजिनिती करी गई गई है और आ कि सरकार उसके लिए मुझा भी देती है वाई हर जेगे होता है यह चीज और देश तभी वह कहता है नेशन कमस्वर्च इसलिए बात आती है और अगर हाँ बीजेभी की 110 परसेंट गल्ती मानता मैं अगर मुझा नहीं देते यह लटका के रखते लोगों को वह चीज नहीं लोगों ने इस तरीकी से फैला दिया गया कि वह बाता अच्छी कास मतलब इतनी बड़ी पार्टी है नॉमल सीज बता ठीक है और अजय एसा वह जिए इंटेनेशनल लेवल पे जिन सब पे की नजर थी उस पे एरपोर्ट बने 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 तो एक बात बता क्या पार्टी इत आए और अपडमने लोगो में भारत में से भूमने Praha Tukarya नहींगे इतने बने इतने शदालोग नहीं यह ए जितना आप जा है individual तो उससे आपसवैक्त खूल अगर कोई आपीhen कीच सुना 흡़ी की वह पार कितनी रोजगार बढ़ा है जो बोह आए है से दिखाया जाता है वही चीज होती है आप अपना पॉइंट भी शेयर कर से दोस्तों बाकी इस वीडियो इन आई ओपनर जिनको लगता है कि कुछ काम नहीं हुआ है या लोगों के साथ गलत हुआ है भेदभा हुआ है बाकी अगर कोई बहां से देख रहा है तो आप भी कर देते हैं कि लोगों किसे बात करी है उधर आज-पास तो पता लगता कि यह काम हुआ है मुआ भी मिला है रही चीज हुए मिलते के वीडियों के साथ बाबाए टिक क्यार